हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। देखो आज इस वीडियो के अंदर कवर करते हैं असम टी ट्वेंटी को, ठीक है। ये जो सीरीज है ना Assam T twenty premier club championship, ये मैच अब जा चुका है दोस्तों। मैच नंबर अगर आप देखेंगे तो 18 हो रहा है। वैसे एक मैच अवॉइडेड रहा है वो अलग बात है, लेकिन मैच नंबर आप 19 कह सकते हैं, ठीक है। ये मैच खेला जाएगा EGC vs NMC के बीच में। देखो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत सारी दोस्तों यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा दोनों ही टीमों के बारे में, कौन से खिलाड़ी कितने नंबर पे बैटिंग करने के लिए आएंगे, कौन से बॉलर कितना ओवर तक बॉलिंग कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, जो आपको इस मैच के अंदर टीम बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो पे अंत तक एक बार बने रहना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, इस पे एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ जो बेल आइकन दिया हुआ है फ्रेंड्स, इस पे क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसा ही अपलोड करूंगा ना आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा और आने वाले सारे मैचेस का इस वीडियो के तरह आने वाले मैचेस का भी वीडियो का इंफॉर्मेशन आपको मिलता रहेगा, ठीक है। और वीडियो अगर पसंद आता है तो भाई को एक लाइक करके सपोर्ट कर देना। और सबसे जरूरी है फाइनल टीम के लिए एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। कैसे ज्वाइन कर पाएंगे दोस्तों आप, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे ही मोर के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे ना, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस प्रकार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शो हो जाएगा। ये जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं ये मेन चैनल का लिंक है। आफ्टर टॉस कोई भी अगर चेंजेस होता है लाइनअप के बाद हमारे फाइनल टीम में, तो आपको फाइनल टीम यहीं पे अपडेट कर दिया जाएगा। तो एक बार ज्वाइन हो जाना है दोस्तों, ठीक है। बाकी नीचे जो आप देख रहे हैं ये Backup Channel का लिंक है। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग दोस्तों स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आपको पता है ये पहला मुकाबला आठ पैंतालीस में होगा, ठीक है, और सत्येंद्र मोहन देव स्टेडियम में मुकाबला होगा। ये सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। यहाँ का पिच कंडीशन भी आपको पता ही है, मतलब लो स्कोरिंग पिच है, एक, एक सौ बीस मान लो, यहाँ पे एक एवरेज स्कोर इसके, इसके आसपास ही देखने को मिलेगा। बाकी टोटल मैचेस सत्रह मैचेस हो चुके हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग टीम ने दोस्तों सात मैच जीता है और सेकंड बैटिंग टीम दस मैचेस चेजिंग करते हुए जीते हैं। टॉस का ज़्यादा लॉजिक अभी नहीं यूज़ हो रहा है, तो टॉस से आप दूरी रहें, हाँ ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे मैचेस ऐसे होते हैं जहाँ पे चेजिंग करते हुए टीम को सपोर्ट मिलता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे अभी ग्राउंड पे ऐसा कुछ खास मतलब अपडेट देखने को नहीं मिला है, तो इसी वजह से मैं कहूँगा कि आप टॉस का ज़्यादा, मतलब टॉस पे ज़्यादा निर्भर ना रहें। देखो यहाँ पे अगर सबसे पहले देखोगे एवरग्रीन क्लब का रिकॉर्ड, तो दोस्तों पहला मुकाबला जो इन्होंने खेला था बहुत बुरे तरीके से हारा है। बीडीएम के टीम 135 का टारगेट दिया था, जो कि ईजीसी की टीम की बात करते हैं तो ये मुकाबला लॉस करते हुए इन्होंने आया है। सेकंड मैच अगर आप देखेंगे 101 रन का टारगेट इन्होंने सेट करा था, लेकिन सीसीडी के जो टीम है इस रन को चेज कर लिए। यानी कि अगर आप देखेंगे तो दो मैच इस टीम ने खेला अभी तक और दोनों मैच में लॉस ही हुआ है।
वही अगर आप एनएमसी का रिकॉर्ड्स देखते हैं दोस्तों, पहला मुकाबला एनएमसी की टीम लॉस करते हुए आ रहे हैं, 88 का टारगेट दिया था जो कि एनएसएस की टीम इस रन को चेस कर लिया। हालांकि सेकंड मैच तो इनका अवॉइडेड ही रहा था, मतलब दोनों ही टीम में अगर आप गौर करेंगे तो एक भी मैच दोनों ही टीम में नहीं जीता है। अब चलो रिकॉर्ड्स को देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले योगेश शर्मा का रिकॉर्ड देखेंगे तो पहले मैच के अंदर जब इन्होंने ओपन करा था खाता भी नहीं खोल पाए थे, जीरो रन पे ये महाराज आउट रहे थे। दूसरे मैच के अंदर देखोगे दोस्तों इनको चार नंबर पे मौका दिया गया क्योंकि पहले मैच के अंदर नहीं चला इन्होंने और फिर वही हाल रहा, खाता भी नहीं खोल पाए हैं। तो इनको तो दोस्तों यहाँ पे अवॉइड ही करना है इस मैच के अंदर, ठीक है। फॉर्म उतना बेटर नहीं है। अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं, जो ग्रैंड लीग के दीवाने हैं, मैं कहूंगा दोस्तों आप इनको ग्रैंड लीग में ही यूज करना, वो भी बहुत कम मैच में, क्योंकि एक से दो मतलब एक से ज़्यादा टीम बनाएंगे ग्रैंड लीग में आप, तो इसको मैं कहूँगा एक टीम में ही ट्राई करना। अगर चल गए तो गुरु महाराज आपका तो फिर चलेंगे दिन। बाकी गौरव का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों, ये जो खिलाड़ी है ना, ये पहले मैच के अंदर जब इन्होंने ओपन करा जीरो रन बनाए थे, लेकिन दूसरे मैच के अंदर सेकेंड डाउन पे बल्लेबाजी करने के लिए इनको बुलाया गया, फिर बहुत शानदार वापसी देखने को मिला इनके बल्ले से, 34 रन निकले हैं, ठीक है। दो मैच के अंदर ओवरऑल 34 ही होगा क्योंकि पहले मैच के अंदर तो ये जनाब खाता ही नहीं खोल पाए हैं। वही अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे विशाल मगर का रिकॉर्ड, ये पहले मैच के अंदर चार रन बनाए थे, फर्स्ट राउंड पे आया था। दूसरे मैच के अंदर इन्होंने दस रन स्कोर कराए, तीन ओवर का बॉलिंग करा, कोई विकेट इनको नहीं मिला। दो मैच के अंदर इसी प्रकार ओवरऑल देखेंगे तो इन्होंने चौदह रन बनाया हुआ है। लेकिन रोहन का रिकॉर्ड देखोगे, रोहन ज्योति राभा पहले मैच के अंदर बाईस रन है, दूसरे मैच के अंदर एक रन। दो मैच के अंदर इसी तरह इन्होंने तेईस रन अभी तक बनाया हुआ है। मंजित डेका पहले मैच के अंदर एक विकेट, हालांकि इनको बैटिंग करने का भी मौका मिला लेकिन विकेट नहीं निकाल पाए हैं। अब देखोगे यहाँ पे देवराज का रिकॉर्ड, पहले मैच के अंदर सत्रह रन बना के तीन विकेट निकाला है, फिर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, लेकिन खिलाड़ी बहुत शानदार है दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेते हैं और इसी वजह से अगर आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ले सकते हो। देखो मैं इसलिए अभी ये कह रहा हूँ क्योंकि आगे ना मैंने देखा कुछ खास ऐसा ऑप्शन है नहीं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। विप्लव का रिकॉर्ड देखेंगे, पहले मैच के अंदर तीन रन प्लस एक विकेट है, दूसरे मैच के अंदर ये फ्लॉप रहा है। लेकिन इसके बारे में एक अच्छी बात मैं बता दूं, इनका जो मैंने पहले वीडियो बताया था बहुत अच्छा इनका मतलब टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिकॉर्ड था, ठीक है। बाकी बैटिंग बॉलिंग इस मैच के अंदर भी कर ले रहे हैं तो आप इनको ट्राई करना दोस्तों, अच्छा ऑप्शन रहेगा। बाकी इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं चिन्मय को। बाकी अगर आप देखोगे दोस्तों पे नीचे शर्मा पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर थर्टी एट रन स्कोर करा है। शैदूर पहले मैच के अंदर दो विकेट है, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा है, लेकिन बैटिंग बॉलिंग ये भी कर लेते हैं। डेवोनाथ ये दो मैच के अंदर ओवरऑल एक विकेट है। बाकी प्रणजीत नाथ को मैं ड्रॉप करूंगा। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखोगे शाहिदुर रहमान और यहाँ पे देवराज, ये दो गेंदबाज स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हैं, लेकिन डेथ ओवर पे देखोगे दोस्तों विशाल मगर और प्रांजित नाथ, ये दो गेंदबाज आपको दोस्तों फिर डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, यानी सोलह से बीस ओवर के बीच।
अब देखो बेंचेस में कुछ खिलाड़ी हैं जो कि आपको नजर आएंगे आज। बाकी EGC के लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर रहेगा, लेकिन NMC का रिकॉर्ड्स देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे बार्गिश ओपन करेंगे। पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थे दोस्तों इन्होंने। दीपू, ये इनका अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों दोनों इनको मिला, लेकिन दोनों ही मतलब तरीके से देखोगे तो ये मतलब पॉइंट्स भी निकाल नहीं पाए। लेकिन सुशांत जो कि दोस्तों पहले मैच के अंदर छह रन स्कोर करा, हालांकि दो बार बॉलिंग भी करा था, विकेट नहीं निकाल पाए, लेकिन अच्छा ऑप्शन कह सकते हैं अगर आप सेफ रहना चाहते हैं। विक्रम रावत, इनका भी देख सकते हैं बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है। हाँ, धीरज डेका चला था जो कि चवालीस रन इनके बल्ले से ही देखने को मिला, जो इस टीम का सबसे हाईएस्ट रन मतलब हाईएस्ट रन बनाने वाला बैट्समैन कह सकते हैं। कुणाल शर्मा पहले मैच के अंदर दो रन प्लस एक विकेट है। राहुल अग्रवाल सोलह रन स्कोर कराया दोस्तों। देवज्योति शर्मा पहले मैच के अंदर एक रन, फिर एक रन, फिर फ्लॉप रहा था लगातार मैच के अंदर। अब देखो स्टार्टिंग और पे देखोगे दोस्तों रियान हसन और सुशांता सुशांता भरद्वाज, ये दोनों के दोनों खिलाड़ी बहुत शानदार है दोस्तों, जो आपको टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग कर बॉलिंग बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों एक से चार ओवर के बीच, यानी कि स्टार्टिंग पावर प्ले के दौरान। लेकिन डेथ ओवर पे देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे बल्लभ बल्लभ बोरा और रियान हसन, ये दो गेंदबाज फिर आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी ये कुछ खिलाड़ी हैं जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे, ठीक है। तो सारे डिटेल्स आपके सामने हैं। चलिए अब टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अब रिकॉर्ड्स को देखते हैं। रिकॉर्ड्स के बेसिस पे जो मैंने टीम क्रिएट किया है इसको देखते हैं। सबसे पहले गौरव से बात करेंगे, ठीक है। ये जो खिलाड़ी EGC की टीम की तरफ से बहुत शानदार प्लेयर है। लास्ट मैच के अंदर 34 इन्होंने बनाया हुआ भी है, ठीक है। साथ ही साथ विकेट कीपिंग भी करते हैं, तो कैचेस और स्टंपिंग से भी ये पॉइंट्स दे सकते हैं। इस खिलाड़ी को तो लेना ही है, ठीक है, अच्छा प्लेयर है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों आर अग्रवाल, यानी कि अगर आप इनका रिकॉर्ड्स देखेंगे राहुल अग्रवाल जो कि पांच नंबर पे खेलने के लिए आया था, सोलह रन इन्होंने बनाया हुआ है। मैं तो कहूँगा इनको फिलहाल ड्रॉप करना, जितना भी मतलब बहुत लेट बैटिंग कर रहे हैं और इस टीम से अगर आप कम से कम खिलाड़ी को लोगे तो ये भी बेटर रहेगा। मैं इनको कहूँगा ड्रॉप करना। हाँ, विकेट कीपिंग करेंगे तो कैचेस स्टंपिंग से पॉइंट दे सकता है, ये आपका मन है, बाकी ये बेटर रहेगा और ठीक है। बैटिंग में छह बैट्समैन को मैंने लिया, भी रावत यहाँ पे दोस्तों NMC के टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी है और EGC के टीम की तरफ से तीन खिलाड़ी है। देखो इनका लो सिलेक्शन है, लेकिन ये जो मैं खिलाड़ी इनके बारे में बता रहा हूँ EGC के टीम की तरफ से बहुत बढ़िया खेला हुआ है दोस्तों, और मैं तो कहूँगा इनको ज़रूर ट्राई करना है। ओपन कर रहे हैं, गेंदबाजी भी कुछ ओवर डाल रहे हैं, इस वजह से ये सेफ है, ठीक है। तो इन छः को मैं ट्राई करूंगा। बॉलिंग में दो बॉलर है, जिसमें से डी गोगोई और के शर्मा, ये दो प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन दोनों को ट्राई करना है, जो कि NMC की टीम की तरफ से दोनों खिलाड़ी खेलते ही आपको नजर आएंगे दोस्तों। डीपू जो कि ओपन भी कर रहे हैं, गेंदबाजी भी कर रहे हैं। बाकी के शर्मा ये देखो चार नंबर पे खेलेंगे, गेंदबाजी भी करेंगे, तो ये सेफ है। इनका सिलेक्शन लो अलग बात है, लेकिन इनको ट्राई करते हैं। बॉलिंग में दो बॉलर जिसमें डी नाथ और एस रहमान को मैं ट्राई कर रहा हूं, ठीक है। बाकी अगर आप चाहो तो यहाँ पे एन शर्मा को लेना, जहाँ पे तीन बॉलर कंपलसरी है, ठीक है। एक बैट्समैन को ड्रॉप करके आप ये चेंज कर सकते हैं।
बाकी टीम प्रीव्यू देखो, इसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करेंगे तो ये, ये देखो कैप्टनसी के लिए सही है, वाइस कैप्टनसी के लिए फिलहाल यहाँ पे दोस्तों बी कर्मकार को मैं ट्राई कर रहा हूँ, जो ये बल्लेबाजी कर रहे हैं और गेंदबाजी भी कर रहे हैं। लो सिलेक्शन है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ जो अपडेट है अभी, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, इस वजह से ट्राई कर रहा हूँ। बाकी चाहे तो आप गौरव को ले सकते हैं, जो बहुत बढ़िया लास्ट मैच के अंदर बल्लेबाजी करते हुए दिया हुआ है। तो ये आपके पास सेफ चॉइस है, आप इनके साथ भी जा सकते हैं। तो इस टीम को फिलहाल सेव कर लो, फाइनल टीम नहीं है, एक दो प्लेयर चेंज हो सकता है आफ्टर टॉस। तो फाइनल टीम के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना आपको। इस वीडियो के नीचे भाई आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। बाकी भाई ये वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना। बहुत जल्द अगला वीडियो अपलोड हो रहा है दोस्तों, चैनल पे सपोर्ट बनाए रखना, वीडियो को लाइक जरूर करना भाइयों। धन्यवाद।